नमस्कार दोस्तों, मैं तरुण और मैं स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Tarun Trakin Tech में। तो आज हम जानेंगे यदि आपका Laptop पीसी से आवाज़ किसी कारणवश बंद हो गया है या आवाज़ कम हो गया है तो आप उसे किस प्रकार से ठीक करेंगे, तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको सर्च पे आना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है control panel. Control panel open होने के बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलता है हार्डवेयर एंड साउंड का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाता है साउंड का और आपको नीचे ऑप्शन मिलता है adjust system volume, change system sound और तीसरा ऑप्शन मिलता है मैनेज ऑडियो डिवाइस, इस पे आपको क्लिक करना है। यदि आपके Laptop या पीसी में ऑडियो ड्राइवर इंस्टॉल है तो आपका इस प्रकार से स्पीकर दिखेगा और यहाँ पे ग्रीन कलर में राइट का टिक दिखेगा और आपको इस पे राइट क्लिक करना है। और यदि यहाँ से आपको ये एनेबल करने के लिए बोल रहा है तो आपको यहाँ से एनेबल कर लेना है और यदि पहले से एनेबल है तो यहाँ पे आपको डिसेबल लिखेगा, तो आपको डिसेबल नहीं करना है। इस पे आपको नीचे आना है और प्रॉपर्टीज पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको ये यहाँ जो है रियल टेक का ऑडियो ड्राइवर देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ से आप उसका प्रॉपर्टीज चेक कर सकते हैं। और यदि आप इसका आइकन चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको चाहिए आप इस प्रकार से चेंज कर लें। और इसके बाद आपको यहाँ इसमें लेवल पे आना है, इस लेवल को जो है आपको हंड्रेड परसेंट कर देना है और इसके बाद एडवांस पे आना है और ये जो है तीसरा नंबर ऑप्शन चौबीस बीट चौवालीस हजार एक सौ हर्ट्ज स्टैंडर्ड क्वालिटी, इस पे आपको टिक कर देना है। और स्पेशल साउंड, इस पे आने के बाद आपको यहाँ दो ऑप्शन मिलता है, आप ऑफ भी रख सकते हैं और विंडो सोनिक ऑफ हेडफोन ये भी रख सकते हैं। इसके बाद आपको अप्लाई करना है और इसके बाद ओके करना है और फिर से यहाँ ओके कर देना है। यदि इतना से यदि आपका ठीक नहीं होता है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ऑडियो का, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जो है यदि आपका इस प्रकार से कम है तो आप इसको जो है हंड्रेड परसेंट पे लाके छोड़ दें। इससे जो है आपका Laptop पीसी में जो भी साउंड का प्रॉब्लम होगा वो हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि दी गई जानकारी आपको अच्छा लगा होगा और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।